नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश एक बार फिर आप सबका मेरे इस YouTube channel Knowledge Seekers Hub पे स्वागत करता हूं। आज मैं आपको जल्द ही आ रही फिल्म जयेश भाई जोरदार के हाल ही में रिलीज हुए ट्रेलर का रिव्यू देने वाला हूं, जो दर्शकों को बेहद पसंद आया है और साथ ही में हॉलीवुड की animated movie Spider-Man Across the Spider Web के अगले पार्ट्स की रिलीज डेट्स के बारे में भी बताने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे निवेदन करूंगा कि कृपया मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आगे और भी बेहतरीन वीडियोस के साथ आपका मनोरंजन कर सकूं। तो आगे बढ़ते हैं। साउथ की ब्लॉकबस्टर्स फिल्मों के बाद अब बॉलीवुड की आने वाली एक फिल्म को लेकर अतिशय चर्चा हो रही है। इस फिल्म का नाम है जयेश भाई जोरदार। इस फिल्म में रणवीर सिंह के साथ शालिनी पांडे लीड रोल में नजर आने वाली है। रणवीर सिंह की इस फिल्म का इंतजार फैंस को बहुत दिनों से था। ये फिल्म 13 मई को बड़े पर्दों पर रिलीज होने वाली है। आज इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है, जिसको देखने के बाद सभी अपना रिव्यूज दे रहे हैं। दर्शकों को ट्रेलर बहुत पसंद आया है। रणवीर सिंह हमेशा अपनी हर फिल्म में कुछ अलग करते हुए नजर आते हैं। ऐसा ही हमें इस फिल्म में भी देखने को मिलेगा। जयेश भाई जोरदार फिल्म का ट्रेलर देखने के बाद दर्शक इसकी बहुत तारीफ कर रहे हैं। ट्रेलर का वीडियो आते ही सोशल मीडिया पर धमाल मचा रहा है और हर जगह रणवीर सिंह की जमकर तारीफ हो रही है। इस फिल्म में रणवीर सिंह एक गुजराती लड़के का किरदार निभा रहे हैं। अगर फिल्म की ट्रेलर की बात करें तो इसे यशराज फिल्म्स ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया है। इस फिल्म को रणवीर सिंह की अभी तक की सबसे डिफरेंट फिल्म कहा जा सकता है। फिल्म का ट्रेलर हमें पहले खूब हंसाता है, फिर थोड़ा गुदगुदाता है, लेकिन लास्ट में एक बहुत ही गहरा सोशल मैसेज भी देता है। ऐसा क्या है इस फिल्म में? रणवीर सिंह और शालिनी पांडे की फिल्म जयेश भाई जोरदार की कहानी एक ऐसे गुजराती लड़के के बारे में है जिसकी शादी हो जाती है और उसके पिताजी एक सरपंच है। पिता के बाद अब रणवीर सिंह को ही सरपंच बनना होगा और रणवीर के बाद उसके बेटे को इस परंपरा को आगे बढ़ाना है। उसकी बीवी पर प्रेशर होता है कि उनको लड़का ही होना चाहिए, लेकिन पहली लड़की के बाद जब अल्ट्रासाउंड टेस्ट करवाया जाता है तो पता चलता है कि दोबारा लड़की ही होने वाली है। ससुराल वालों को ये कतई मंजूर नहीं होता और जयेश भाई यानी रणवीर सिंह अपनी पत्नी शालिनी पांडे और बेटी को लेकर घर से भाग निकलते हैं, लेकिन उन्हें काफी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। और इसी सोशल मैसेज के साथ इस फिल्म की कहानी जयेश भाई की जोरदार सफर के बारे में है।
सोशल मैसेज के साथ फिल्म में कॉमेडी ड्रामा भी है। कहानी में कुछ ऐसा हो जाता है जो आगे इस मूवी का सबसे बड़ा ट्विस्ट बनकर सामने आता है। इसे जानने के लिए आप 13 मई को सिनेमाघरों में जाकर इस फिल्म को जरूर देखें। चलिए आगे बढ़ते हैं हॉलीवुड की most awaited animated movie Spiderman across the spider verse की तरफ। फिर बदली Spiderman across the spider verse की release date. माइल्स मोरालेस और ग्वेन स्टेसी स्पाइडर वर्ल्ड में एक बार फिर रिलीज के लिए तैयार है। स्पाइडर वर्स की अगली कड़ी Spiderman across the spider verse का इंतजार कर रहे दर्शकों के लिए थोड़ी बुरी खबर है, क्योंकि इस फिल्म के रिलीज होने में अभी कम से कम एक साल का वक्त और लगेगा। अब ये फिल्म 2 जून 2023 को रिलीज होगी। वैसे तो पिछले अपडेट्स के अनुसार ये फिल्म इस साल के अक्टूबर में रिलीज होने वाली थी, लेकिन सोनी पिक्चर्स ने फिल्म की नई डेट के बारे में जानकारी साझा की है। इस कहानी का पहला हिस्सा 2 जून 2023 को रिलीज होगा, तो वही इसका दूसरा पार्ट 29 मार्च 2024 को रिलीज किया जाएगा। यह दूसरी बार है जब इस फिल्म की रिलीज में देर हुई है। पिछली बार नवंबर 2019 में एक टीजर के जरिए इस तारीख, इसकी तारीख अप्रैल 2022 तक बढ़ा दी गई थी और अब फिर इसे जून 2023 तक के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। इसका तीसरा पार्ट 29 मार्च 2024 को रिलीज किया जाएगा। यह दूसरी बार है जब इस फिल्म की रिलीज में देर हुई है। पिछली बार नवंबर 2019 में एक टीजर के जरिए इसकी तारीख अप्रैल 2022 तक बढ़ा दी गई थी और अब फिर इसे जून 2023 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह फिल्मी जगत की रोचक जानकारियों के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद और जय भारत।